साथियों, बीते डेड़ दसक से नितिश जी, सुसिल जी और उनकी टीम, समाज के इस सबसे कमजोर वर्ग के आत्मविश्वास को लोटाने का बरपूर प्रयास कर रही है। विशेश तोर पर जिस प्रकार बेटियों की पढ़ाई लिखाई को पंचायत, राज, सहीत, स्थानिय निकाय में बंचीत, सोशित, समाज के साथियों की भागिदारी को प्रात्विक्ता दी गई है। उससे उनका आत्मविश्वास बढ़ रहा है। और उनकी देखरेक का काम, उसका जिम्मा अब स्थानिय निकाय, स्थानिय जरूरतों के हिसाब से कर पा रहे है। यही कारण है कि अब केंद्रों और बिहार सरकार के साजा प्रयासों से बिहार के शहरों में पीने के पानी और सिवर जैसी मूल सुविदाओं के धाचे में निरंतर सुधार हो रहा है। मिशन अमरुत और राज सरकार की योजनाओं के तहट बीते चार-पांच सालों में बिहार के सहरिक शेत्र में लाखों परिवारों को पानी की सुविदा से जोड़ा गया है। आने वाले वर्षों में बिहार देश के उन राज्यों में होगा जहां हर गर पाईप से पानी पहुँचने लगेगा। ये बिहार के लिए बहुत बड़ी उपलब्दी होगी। बिहार का गवरो बढ़ाने वाली बात होगी। आपने इस बड़े लक्ष की प्राप्ति के लिए कोरोना के इस संकट काल में भी बिहार के लोगों ने निरंतर काम किया है। बीते कुछ महिनों में बिहार के ग्रामिन शेत्र में 57 लाग से जादा परिवारों को पानी के कनक्षन से जोड़ा गया है। इसमें बहुत बड़ी भूमिका प्रधान मंत्री गरीब कल्यार रोजगार अभियान ने भी निभाई है। हमारे हजारों स्रमिक साथी जो कोरोना की वज़र से दूसरे राज्यों से बिहार लोटे उन्होंने ये काम करके दिखाया है। जल जीवन मिशन की ये तेजी बिहार के मेरे इन परिश्रमी साथियों को ही समर्पित है। बिते एक साल में जल जीवन मिशन के तहट पुरे देश में दो करोड से ज़्यादा पानी के कनेक्शन दिये जा चुके हैं। आज देश में हर दिन एक लाग से ज़्यादा घरों को पाइप से पानी के नए कनेक्शन से जोड़ा जा रहा है। स्वच्छ पानी मध्यंबर का गरीब का न स्रिब जीवन बहतर बनाता है बलकि उन्हें अनेक गंबीर बिमारियों से भी बचाता है। साथियों सहरी छेत्र में भी विहार के लाखों लोगों को शुद्ध पानी के कनेक्शन से जोड़ने का काम तेजी से चल रहा है। पूरे बिहार में अम्रुत योजरा के तहट लगबग 12 लाग परिवारों को शुद्ध पानी के कनेक्शन से जोड़ने का लक्ष है। इसमें से करीब 6 लाग परिवारों तक ये सुविदा पहुच चुकी है। बाकी परिवारों को भी बहुत जल्द स्वच्छ जल्द की सुविदा उपलब्द हो जाएगी। आज जिन परियोजनाओं का सेलान्यास किया गया है वो इसी संकल्प का हिस्सा है।